सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो जैसे कि हम BTC Deled 3rd semester का जो कोर्स है उसके अंतर्गत बीजगणितीय व्यंजकों में एकपदीय तथा द्विपदीय व्यंजकों से भाग जो हमारा चैप्टर है उसके क्वेश्चंस की बात कर रहे थे। तो इस, तो इसके फर्स्ट पार्ट में हम कुछ क्वेश्चंस की बात कर चुके हैं। अगर वो पिछला पार्ट आपने नहीं देखा है तो साइड में आई बटन है, उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। आज सेकेंड पार्ट में इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन जो है वो हमारे कवर हो जाएंगे। और एक क्वेश्चन जो हमने आपसे फर्स्ट पार्ट में पूछा था उसका सॉल्यूशन जो है हम सबसे पहले देखते हैं, जो कि हमारा Btc/Deled जो 2017 का थर्ड सेमेस्टर का पेपर था उसमें जो है वो पूछा भी गया था। तो क्वेश्चन नोट कर लेते हैं। सबसे पहले पंद्रह x cube twenty x square plus thirteen x minus twelve में से जो है हमें थ्री एक्स माइनस सिक्स को जो है वो भाग देकर भागफल और शेषफल दोनों ही बताना है। भागफल भी हमें बताना है और उसके साथ साथ शेषफल भी हमें बताना है। इस टाइप के क्वेश्चन की हम बात ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं कि हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले जिससे हमें भाग देना है उसको हम ऐसे लिख लेते हैं बाहर, और, और ये वाला जो मान है वो इसमें लिख लेते हैं पंद्रह x cube minus twenty x square plus thirteen x minus twelve. और ये जो हमारा क्वेश्चन है वो Btc/Deled 3rd semester के 2017 के द्वितीय बार का जो पेपर हुआ था उसमें जो है वो पूछा गया था। तो बात करते हैं इसके भाग की। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर थ्री एक्स लिखा है, यहाँ पर फिफ्टीन एक्स क्यूब लिखा है। तो हमें थ्री एक्स को ऐसी संख्या से गुणा करना है कि हमारा मान जो है वो फिफ्टीन एक्स क्यूब के बराबर आ जाए। तो तीन को पंद्रह बनाने के लिए सबसे पहले हम गुणा करेंगे पाँच से, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा। अब यहाँ पर एक्स क्यूब दे रखा है, यहाँ पर एक्स दे रखा है, तो एक्स को एक्स क्यूब बनाने के लिए हम एक्स स्क्वायर से अगर गुणा कर दें तो हमारा एक्स क्यूब हो जाएगा, यानी कि एक्स स्क्वायर हम यहाँ पर लिख देते हैं। अब थ्री एक्स को फाइव एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा पंद्रह एक्स क्यूब। और उसके अलावा इस छः को यानी कि माइनस छः को फाइव एक्स स्क्वायर से हम गुणा करेंगे तो सिक्स को फाइव से करेंगे तो थर्टी और एक्स स्क्वायर रह जाएगा, और माइनस हमारा है ही है तो माइनस हम यहाँ लिख लेते हैं, यानी माइनस थर्टी एक्स स्क्वायर। ऐसे हम यहाँ पर देखेंगे जो नीचे वाले यहाँ पर मान लिखे होते हैं इनके चिन्ह बदल देते हैं, यहाँ पर प्लस है इसलिए माइनस हो जाएगा, ये माइनस है इसलिए यहाँ पर प्लस हो जाएगा। यानी कि अब इस समय थर्टी एक्स स्क्वायर जो है ये प्लस का हो गया और माइनस ट्वेंटी एक्स स्क्वायर जो है ये माइनस का हो गया। प्लस में से माइनस घटाएंगे तो दस बचेगा, यानी कि टेन और एक्स स्क्वायर। ये वाला थर्टी एक्स हम उतार लेते हैं, प्लस थर्टीन एक्स। अब फिर से हम देखेंगे तीन को हम दस कैसे बना सकते हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि तीन के पहाड़े में दस तो आता ही नहीं है, तो हम क्या करें, इसको हम एक बना लेते हैं और उसके बाद जो है हम दस लाने के लिए डायरेक्ट दस से गुणा भी कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि तीन को सबसे पहले हम एक कैसे बना सकते हैं, तीन को हम गुणा कर दें एक बटे तीन से। अब यहाँ पर आप देखिए तीन और तीन आपस में कट जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, केवल एक बचेगा। अब हमें लाना क्या है, दस लाना है, यानी कि ऊपर जो एक है इसकी जगह अगर हम दस लिख दें तो ये तीन से ये तीन कट जाएगा, हमारे पास केवल दस बचेगा। कहने का मतलब यहाँ पर है कि तीन को अगर हम दस बटे तीन से गुणा कर दें तो हमारा मान जो है वो हमें दस प्राप्त हो जाएगा। हमें ऐसी संख्या से गुणा करना होता है जिससे कि यहाँ पर जो मान लिखा है वो आ जाए और वो जो संख्या है वो आपस में कट जाए। यानी थ्री एक्स को जो है हम यहाँ लिख सकते हैं प्लस का दस बटे तीन और साथ में यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर दे रखा है, यानी कि हमें एक्स स्क्वायर लाना है तो केवल सिंगल एक्स से हम गुणा करेंगे तभी हमारा ये एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब थ्री एक्स को टेन बटे तीन एक्स से अगर गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा टेन एक्स स्क्वायर। और उसके अलावा यहाँ पर माइनस दे रखा है, माइनस सिक्स को टेन बटे थ्री एक्स से गुणा करेंगे तो तीन से छः को काटेंगे तो दो बचेगा और दो को दस से गुणा करेंगे तो बीस आएगा, यानी कि बीस एक्स हमारा मान आ जाएगा। माइनस का बीस एक्स, माइनस इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर माइनस चिन्ह लगा है। ये चीज़ आपको नहीं समझ में आई तो मैं आपको यहाँ पर करके भी दिखा देता हूँ कि माइनस सिक्स को जो है गुणा किया हमने दस बटे तीन एक्स से, तीन इकन्नम तीन, तीन दूना छः, दो को दस से करेंगे तो बीस, ये वाला माइनस माइनस और ये वाला एक्स, तो यही माइनस बीस एक्स हमने यहाँ पर लिखा है। अब हम लाइन खींच देते हैं, चिन्ह हमने आपको बताया था नीचे वाले बदल जाते हैं, ये प्लस का है यहाँ माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस का हो जाएगा, ये वाली कट जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हमने काटा नहीं था पर ये प्लस माइनस है तो आपस में कट जाते हैं। अब यहाँ पर प्लस का बीस एक्स है और यहाँ पर प्लस का तेरह एक्स है, यानी कि दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, दो ये भी प्लस का है ये भी प्लस का है, यानी कि आपस में जुड़ जाएंगे तो बीस और तेरह हो जाता है हमारा तैंतीस एक्स, और ये वाला हमारा बचा है भी उतारने क्योंकि हमने तेरह एक्स उतार लिया था, बचा है माइनस बारह, यानी माइनस बारह को भी साथ में उतार लेते हैं। अब हम क्या देखते हैं कि हमें थ्री एक्स को जो है वो तैंतीस एक्स लाना है, यानी किससे गुणा कर दें, हम ग्यारह से गुणा कर दें, ग्यारह तिया तैंतीस होता है, यानी कि हम यहाँ लिख सकते हैं प्लस का इलेवन और तीन एक्स को ग्यारह से गुणा करेंगे तो तैंतीस एक्स आ जाएगा, क्योंकि एक्स जो है यहाँ पर सिंगल ही, यहाँ पर हमें एक्स लाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि यहाँ पर हमारा सिंगल ही एक्स है। इसी प्रकार माइनस छः को ग्यारह से गुणा करेंगे तो माइनस सिक्सटी सिक्स जो है हमें हमारा प्राप्त हो जाएगा। फिर से लाइन खींचते हैं, यहाँ माइनस हो जाएगा, ये कट जाएगा आपस में, यहाँ पर प्लस हो जाएगा क्योंकि माइनस है। अब प्लस का सिक्सटी सिक्स है, माइनस का ट्वेल्व है, घटा देंगे, छाछठ में से बारह घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा चौवन।
बस अब हमें आगे करना नहीं क्योंकि हमारा ये यहाँ तक सारी संख्या हमने उतार ली है। तो ये जो है हमें प्राप्त जो होता है इसे हम कहते हैं शेषफल। देखिए प्रश्न में हमारा पूछा भी था शेषफल बताना है आपको, तो ये हो जाएगा हमारा शेषफल। ये जो हमने निकाला यानी कि जिससे भाग दिया, ये हमारा हो जाएगा भागफल। और यही दोनों चीज़ें केवल हमें बतानी थी, भागफल तथा शेषफल। भागफल हमारा ये हो जाएगा और शेषफल हमारा ये हो जाएगा। मैंने सारे जो भी लाइंस टू लाइंस, मैंने सभी जो तो मैंने सभी जो है वो लाइन टू लाइन बात की है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। इस टाइप के जो हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं हमारा बीजगणितीय व्यंजकों में एकपदीय तथा द्विपदीय व्यंजकों से भाग, इस क्वेश्चन से कोई भी टफ क्वेश्चन कह सकते नहीं, मतलब कहने का हमारा ये है कि इस टाइप के क्वेश्चन करने के बाद आपको जो इस टॉपिक से रिलेटेड जो बेसिक क्वेश्चन है वो सारे इस टाइप के आप क्वेश्चन कर ले जाएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं एक और क्वेश्चन जो कि हमारा आया था BTC Deled 3rd semester के 2017 के पेपर में। अगला हमारा क्वेश्चन है कि nine A square minus twenty four A plus eighteen A cube, इसको जो है हमें थ्री ए से जो है वो को जो है हमें थ्री ए से जो है वो भाग देकर भागफल बताना है। इसमें केवल हमें भागफल बताना है। और ये जो क्वेश्चन है हमारा ये BTC Deled 3rd semester के सन 2017 के पेपर में जो है वो पूछा गया था। तो आप चाहें तो अगर पिछला आपने क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ लिया है तो इसको जो है आप स्वयं से जो है वो ट्राई करके देखिए, जिससे कि आपकी जो प्रैक्टिस है वो और अच्छी हो सकेगी। चलिए बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। तो हम क्या करते हैं, थ्री ए को जो है वो बाहर लिख देते हैं और ये जिससे डिवाइड करना है इसको हम ऐसे लिख देते हैं three A nine A square minus twenty four A plus eighteen A cube. Three A को हमें नाइन ए स्क्वायर बनाना है तो थ्री को हम सबसे पहले थ्री से करेंगे तो नाइन आएगा, यानी थ्री हम लिख लेते हैं, और ए को ए स्क्वायर बनाना है यानी कि ए और से और गुणा कर देंगे। अब थ्री ए को थ्री ए से हम गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा नाइन ए स्क्वायर, और हम यहाँ पर लाइन खींच देते हैं, नीचे वाले चिन्ह बदल जाते हैं, मैंने आपको बताया था पहले भी, ये माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में, ये माइनस में, तो ये कट जाएगा। अब हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी फोर ए ऐसे ही उतार लेंगे। अब हमें थ्री ए को ट्वेंटी फोर ए बनाना है और साथ में माइनस भी है, तो माइनस बनाना है तो सबसे पहले हम माइनस से गुणा करेंगे। थ्री को ट्वेंटी फोर बनाना है यानी थ्री एट जा ट्वेंटी फोर रहता है, यानी कि आठ से गुणा करेंगे। ए यहाँ पर ऑलरेडी है और यहाँ पर ए हमारा जिसे गुणा करना है वो भी है, तो हम यहाँ पर किसी से भी गुणा नहीं करेंगे क्योंकि अगर ए से कर देंगे तो यहाँ पर हमारा ए स्क्वायर आ जाएगा, यानी थ्री ए को हम सिंपल सा एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फोर ए और माइनस का आ जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पर माइनस लिया था। लाइन हम फिर से खींचेंगे, जो नीचे चिन्ह होते हैं वो बदल जाते हैं, यानी ये प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का ट्वेंटी फोर है, ये माइनस का, तो ये हमारा कट जाएगा। अब हमारे पास क्या बचा, अट्ठारह ए क्यूब प्लस का, इसको हम ऐसे ही उतार लेते हैं। अब हमें थ्री ए को जो है वो एट्टीन ए क्यूब बनाना है, तो थ्री को अट्ठारह बनाने के लिए सबसे पहले हम करते हैं गुणा छः से, और यहाँ पर प्लस है तो यानी कि यहाँ भी प्लस ही रहेगा। छः से करेंगे तो थ्री सिक्स जा एट्टीन हो जाएगा। ए को ए क्यूब बनाना यानी ए स्क्वायर से हम अगर गुणा करें तो हमारे पास यहाँ पर ए क्यूब आ जाएगा, यानी कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं एट्टीन ए क्यूब और हमारा प्लस का। लाइन ऐसे खींचेंगे, नीचे के चिन्ह बदल जाते हैं, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ पर एट्टीन ए क्यूब प्लस का, यहाँ पर माइनस का, यानी कि ये कट जाएगा। तो हमारा यहाँ पर शेषफल क्या बचेगा, शून्य। हमें क्वेश्चन में बताना था कि केवल भागफल, तो हमारा यही जो है उत्तर हो जाएगा, ये जो है हमारा भागफल हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारे जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते थे वो सभी हमने जो है वो कवर कर दिया, और प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चन अभी तक इससे पूछे जा चुके हैं वो भी सभी जो है हमने इसमें कवर कर दिए हैं। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक जो है वो समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम एक और नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब के बगल में जो notification Bell है उसे ज़रूर ऑन कीजिए, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.